पैसे ही का तमाम ये तंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है पैसा ही माल है।
नमस्कार, Money9 के पसंदीदा कार्यक्रम Money Central में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं विपुल सिंह। आपकी जेब से लेकर के देश की अर्थव्यवस्था पर असर डालने वाली तमाम महत्वपूर्ण खबरों को लेकर के हम पहुंच चुके हैं अपने स्टूडियो और इन तमाम खबरों के विश्लेषण के लिए हमारे साथ जुड़ चुके हैं वरिष्ठ आर्थिक पत्रकार पवन कुमार जी। पवन जी, सबसे पहले तो बहुत बहुत स्वागत है आपका कार्यक्रम में शामिल होने।
जी नमस्कार।
चलिए तो पवन जी के साथ खबरों का विश्लेषण शुरू करें। उससे पहले आपको जरा फटाफट ये बता देते हैं कि आज के Money Central में हम किन महत्वपूर्ण बिंदुओं पर, किन महत्वपूर्ण खबरों पर चर्चा करने वाले हैं। नजर डालते हैं ऑन द शो पर। ऑन द शो पर सबसे पहले बात करेंगे इन्वायरमेंट फ्रेंडली प्रोडक्ट का देना होगा सबूत। क्या है ये पूरा मामला और कंपनियों के लिए अब किस तरीके की दिक्कतें हो सकती हैं, ये हम डिटेल में बातचीत करेंगे। Vodafone Idea पर क्या बोले हैं Kumar Mangalam Birla. Vodafone Idea लगातार चर्चाओं में है, खासतौर से जब अंतर्राष्ट्रीय एजेंसी ने इसके जो है चार रुपये तक आने की बात कर दी थी, उसके बाद से लगातार ये खबरों में बना हुआ है और फिलहाल दस के नीचे आने के बाद तो तमाम निवेशकों की नज़रें यहाँ पर बनी हुई हैं। अब क्या कुछ अपडेट है बताएंगे आपको। यूएई के रास्ते आ रहा है Pakistan का खजूर, क्या है पूरा मामला, डिटेल में होगी बातचीत। इसके अलावा गोल्ड रिजर्व में Japan से अब आगे हो गया है भारत, क्या वजह है इसकी और इसके क्या कुछ मतलब निकाले जाने चाहिए, इस पर भी होगी बातचीत। महंगाई पर क्या बोले हैं rbi के डिप्टी गवर्नर। Inflation पर हम लगातार बातचीत कर रहे हैं और अब rbi के डिप्टी गवर्नर की तरफ से क्या कुछ बयान आया है, उसके क्या कुछ मायने हैं, उस पर भी करेंगे बातचीत। और आखिर में कर्ज के बोझ से दबी है दुनिया, क्या है पूरी खबर, थोड़ी देर में होगी बातचीत। लेकिन इन सब के बीच में बात कर लेते हैं प्रदूषण से मुक्ति दिलाने वाले Air Purifier की। जी हाँ, Air Purifier के प्रभावी होने को लेकर के सर्वे करने की बात कही गई है। केंद्रीय उपभोक्ता मामलों के मंत्री प्रहलाद जोशी ने Air Purifier के प्रभावी होने पर अब शक जताया था। उनका ये कहना है कि Air Purifier में सिर्फ एक पंखा है, ऐसे में हवा को कैसे साफ करता है। उसके बाद उसी विभाग की तरफ से कहा गया कि प्यूरीफायर के प्रभावी होने पर अब सरकार सर्वे कराएगी। सर, ये लंबे समय से जिन लोगों को दिक्कत हो रही है पोल्यूशन से, वो लोग Air Purifier खरीदते हैं, महंगे महंगे प्यूरीफायर बिक रहे हैं। इतने लंबे अरसे बाद इस तरह का बयान और अब इसका सर्वे क्या दर्शाता है?
विपुल, शुक्र है कि इस बार ये बयान केंद्रीय मंत्री, सीनियर कैबिनेट मंत्री की तरफ से आया है। हर कोई ये महसूस कर रहा था, सवाल पूछ रहा था कि ये एक छोटी सी मशीन जो हमारे बेडरूम में है या सरकार के दफ्तर में, आप भारत सरकार के जितने भी अधिकारी हैं, आप जाएंगे अभी खास करके नवंबर दिसंबर में दिल्ली में किसी के दफ्तर में चले जाएं, सबके दफ्तर में, ज़्यादातर के दफ्तर में आपको ये मशीन, ये Air Purifier मिल जाएगा।
मिल जाएगी।
लोग ये कह रहे थे कि इसमें तो कुछ दिख नहीं रहा, कैसे साफ़ करता है कि नहीं करता है, कोई इसका मानक है कि नहीं है, ये इफेक्टिव भी है कि नहीं है, सवाल तो पूछे जा रहे थे।
बिल्कुल।
लेकिन जो बात बेडरूम में या एक रूम में हम लोग बात कर रहे थे, वो बात वो बात इस सरकार के सीनियर मंत्री ने कही। तो मैं सिर्फ ये कहूँगा कि मतलब क्या इस देश में मजाक चल रहा था क्या? अब देखिए इसकी एंट्री कैसे हुई। 2012 के आसपास आप देखेंगे तो 2012 के आसपास, 12-13 के आसपास ये Air Purifier इस देश में बहुत ज़ोर पकड़ा। दिल्ली और दिल्ली के एडजॉइनिंग एरियाज से होते हुए, क्योंकि पॉल्यूशन यहाँ ज़्यादातर इस इन इलाकों में इन मौसम में दिखता है, तो फिर इसके बाद इस रास्ते ये और बाकी स्टेट कैपिटल्स में पहुँचा, बॉम्बे में, कर्नाटका, आप देखेंगे तो तमिलनाडु में इसकी बिक्री को आप ट्रैक कर सकते हैं। इतना बड़ा बाज़ार ये हो गया है आज की तारीख में। आप कम से कम ये आप समझिए कम से कम दस हज़ार करोड़ का बाज़ार है, दस हज़ार करोड़ का बाज़ार है पूरे हिंदुस्तान में।
दस हज़ार करोड़।
और अभी दिल्ली में, दिल्ली के बाकी और जो एडजॉइनिंग एरियाज है, जैसा मैंने आपको कहा, वहाँ भी देखा मैक्सिमम लोग इसका इस्तेमाल या तो कर रहे हैं या करने की इच्छा इच्छा रखते हैं, करने की इच्छा रखते हैं बिना किसी जानकारी के कि ये इनको इसका फ़ायदा मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, टेक्निकली ये साउंड है कि नहीं है, वाकई इससे हवा साफ़ हो रही है या केवल एडवर्टीजमेंट के सहारे कंपनी इसका फ़ायदा उठाने जा रही है।
योजना बना रहे हैं।
हर साल इसमें ग्रोथ रेट देखेंगे इस इंडस्ट्री में तो आपको थर्टी परसेंट का सी ए जी आर है।
ओ।
आप समझ रहे हैं क्या चल क्या रहा है। आप ये रेजिडेंशियल एरियाज़ में हैं, कमर्शियल तौर पे इसका इस्तेमाल होता है, इंडस्ट्रियल तौर पे इस्तेमाल होता है। भारी बड़ी बड़ी देश की बड़ी कंपनियां जिसमें हनीवेल है, जिसमें एलजी है, जिसमें डाइसन है, फिर उसके बाद आप ब्लू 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 स्टार का नाम ले सकते हैं।
सभी बड़ी कंपनियां आ गई, बड़ी बड़ी। बिल्कुल।
सारी कंपनियां इन्वॉल्व। एक प्रोडक्ट इस देश में बेचा जा रहा है और उसका किसी को अंदाज़ा नहीं है कि इस प्रोडक्ट का क्या फ़ायदा हो भी रहा है कि नहीं हो रहा है। आप उसको मानक के स्टैंडर्ड मान के चल रहे हैं। तो कम से कम 10 साल से जो पैर जमा चुकी है, कुछ चुका है जो सेगमेंट, उसमें अगर सरकार को होश आया है तो अच्छी बात है, जांच कराइए, देखिए।
लेकिन बड़ी बात यह है सर कि अगर ये सर्वे होता है और सर्वे में निकल करके आता है कि बहुत कम प्रभावी है या नहीं प्रभावी है, तो सोचिए कितना बड़ा एक तरीके का धोखा इस देश के लोगों के साथ हो रहा है। छोटे छोटे बच्चे खास रहे थे, लोगों को लगा चलो Air Purifier लगाने शायद हमारी ज़िंदगी या बुज़ुर्गों की या बच्चों की बच जाएगी, लेकिन और सिर्फ अगर एडवर्टीजमेंट के नाम पे ये सब चल रहा था तो कितना बड़ा धोखा है।
देखिए, मैं तो मैं तो मैं तो ये कहूँगा कि जो सर्वे आ, सरकार इसके इफेक्टिव हो है कि नहीं है, वो सर्वे कराने जा रही है, सर्वे की योजना है। मैं तो ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि ये सही हो, कि इससे कुछ फ़ायदा हो, और अगर नहीं फ़ायदा हो रहा है तो मुझे इस बात को लगता है कि मतलब इस देश में कोई भी लॉबी बना के सारी कंपनियां अगर बोल दे कि साहब कल को ये हो जाएगा करने के लिए, तो आप क्या उसके आगे गिर पड़ेंगे?
हम्म। कुछ भी।
क्या स्टैंडर्ड कोई तय नहीं करेंगे? क्या आप चाहेंगे कि जो अनफेयर अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस है इस देश में चलता रहे, कस्टमर्स लूटे जा रहे हों, कंज्यूमर्स लूटे जा रहे हों, और वो भी बिल्कुल ऑर्गेनाइज तरीके से, तो मैं, मुझे लगता है कि सरकार को का इंटरवेंशन अगर हो रहा है तो इसके भी कुछ अच्छे रिजल्ट आने हैं कि मतलब ऐसा नहीं कोई कल को वाइट वॉश करके आगे बढ़ बढ़ जाइए आप।
और ये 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 प्रोडक्ट ऐसे नहीं है कि मतलब नॉर्मल लोअर मिडिल क्लास या मिडिल क्लास आसानी से खरीद ले, मतलब आपको ठीक ठाक पूंजी जो है इसके लिए खर्च करनी पड़ती है।
आप आप देखिए एवरेज Air Purifier आप ख़रीदेंगे तो सस्ते से सस्ता भी आपको पाँच हज़ार के आसपास आएगा, पैंतालीस सौ में मिल जाए जो भी है, और और बहुत ऊपर जाएंगे तो ये आपको एक लाख तक, एक लाख बीस हज़ार तक का Air Purifier है, depending upon the brand and उसका साइज़ और जो भी है।
साइज क्या है
तो मैं ये कह रहा हूँ हो क्या रहा है यहाँ पे, यहाँ पे हम जो है बैलगाड़ी में पहले गाड़ी लगा रहे हैं, बैल पीछे है, पर चलिए देर से आए पर कुछ काम हो रहा है तो बेहतर है।
निश्चित बहुत। चलिए अब ये सर्विस का रिजल्ट जरा सामने आने दीजिए, फिर वाकई में असलियत पता लगेगी। और वाकई में अगर नहीं होता तो बहुत बड़ा सरप्राइज और बहुत बड़ा धोखा वाकई में हो रहा है। लेकिन इन सब के बीच में कंपनी अगर अपने किसी प्रोडक्ट के बारे में अगर एनवायरनमेंट फ्रेंडली होने का झूठा दावा करती है या फिर भ्रामक जानकारी देती है तो उसके खिलाफ अब सख्त कार्रवाई होगी। इस सिलसिले में हाल ही में केंद्र सरकार की तरफ से नए दिशा निर्देश जारी किए गए, जिनके मुताबिक कंपनी को प्रोडक्ट के एनवायरनमेंट फ्रेंडली होने के दावे के वैज्ञानिक सबूत देने होंगे। सेंट्रल कंज्यूमर प्रोटेक्शन अथॉरिटी की तरफ से ये दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। आ, सर, तमाम चीज़ों को लेकर के अब देख रहे हैं कि सरकार की तरफ से थोड़ी सख्ती अब बढ़ाई जा रही है, क्योंकि ज़्यादातर प्रोडक्ट जो हम ऑर्डर करते हैं वो ज़्यादातर यही दावा करते हैं अमेज़न पे या फ्लिपकार्ट पे या किसी भी इस तरह की साइट्स पे कि वो एनवायरनमेंट फ्रेंडली फ्रेंडली हैं, है कि नहीं है ये अब सरकार कह रही है इस पर सख्ती से जांच होगी। कैसे देख रहे हैं?
हाँ तो उस नहीं, उस पर गाइडलाइंस उन्होंने फाइनली दिया है पब्लिक में।
जी
देखिए तीन चीज़ों को जोड़िए। अब जैसे ये कह रहे हैं ये वो ये उसी न्यूज़ से जुड़ा हुआ केस है जिस पर हम लोग अभी बात कर रहे थे।
खबर है
इस देश के कैबिनेट मिनिस्टर ने कहा कि साहब ऐसा है कि उसमें तो केवल पहिया घूम रहा है और तो कुछ फिल्टर है और कुछ हवा आ रही है, फैन घूम रहा है और उसमें से पता नहीं हवा साफ कर भी रहा है कि नहीं कर रहा है।
फिर फिर हाँ नहीं
बहुत ही बड़ा देसी अंदाज में उन्होंने ये कहा, मुझे बड़ा अच्छा लगा। अब देखिए प्रेस कॉन्फ्रेंस था, उसमें जो कंज्यूमर अफेयर सेक्रेटरी हैं निधि खरे, तो वो जिस गाइडलाइंस की बात कर रहे हैं तो प्रेस कॉन्फ्रेंस तो इसके लिए था, लेकिन उसमें बात निकल गई कि साहब क्योंकि मंत्री ने ये कहा है तो इसका इसको कैसे लेती हैं आप इसका, तब उन्होंने कहा कि साहब हम इसकी जांच कराएंगे, इसको हम इस पर सर्वे कराएंगे वगैरह।
जांच करेंगे,
अब आते हैं जिसको बोलते हैं आपकी ग्रीन वॉशिंग है। तो ग्रीन वॉशिंग में क्या होता है कि जिसमें आप क्लेम करते हैं, कंपनी क्लेम करती है कि साहब ये तो क्लाइमेट चेंज में बहुत इफेक्टिव है, इससे इन्वायरमेंट का नुकसान नहीं होता है। तो ग्रीन वॉशिंग से जो बना शब्द बोला ग्रीन प्लस वाइट वॉशिंग, जैसे वाइट वॉश करते हैं नहीं मतलब कि आपको पू पू करना हो तो बोल देते हैं, तो उससे बना शब्द ग्रीन वॉशिंग।
हाँ
तो जो ग्रीन वॉशिंग है इसमें देखेंगे कि क्या डिस्क्लोजर दिया जा रहा है कि नहीं दिया जा रहा है, जो सही है कि नहीं है, क्रेडिबल है कि नहीं है, उसका कोई साइंटिफिक एविडेंस है कि नहीं है। तो उसके बिना अगर आप प्रोडक्ट बेचे जा रहे हैं तो वो इस दायरे में आएगा। उसके लिए गाइडलाइंस हैं। तो क्या गाइडलाइंस दिया उन्होंने, बोला कि साहब ऐसा है कि आप नेचुरल ये है और ये ऑर्गेनिक है और ये क्रेडिबल है, आप इस तरह के शब्दों का इस्तेमाल अपने उसको बेचने में आप नहीं करेंगे। स्टेप्स ठीक हैं, लेकिन इसका पालन देखिए, ज़्यादातर कंज्यूमर के के जितने डेरिवेटिव्स हैं डिपार्टमेंट के, उसमें दिक्कत इस बात की है कि उसके पालन में हम लोग, हमारा एडमिनिस्ट्रेशन कहीं ना कहीं या तो लेथार्जिक हो जाता है या पूरी तरह से बात नहीं बन पाती, पार्टिसिपेशन नहीं है जनता का, जो ब्यूरोक्रेट्स हैं वो सही स्टेप्स नहीं लेते, वो टाइम पे इंटरवीन नहीं करते, सेंस ऑफ क्लोजर नहीं मिलता, लॉजिकल कंक्लूजन तक ले जा ले जाते। ये इसलिए है ताकि जनता को, जनता को से मतलब मेरा कंज्यूमर को आप परेशानी से, दिक्कत से उसको शील्ड किया जा सके, उसको बचाया जा सके।
जी। ठीक। इस बीच बजट एयरलाइन स्पाइस जेट को एविएशन रेगुलेटर डीजीसीए से बड़ी राहत मिल गई है। डीजीसीए ने स्पाइस जेट को अतिरिक्त निगरानी वाली श्रेणी से अब हटा लिया है। खामियों को दूर करने के लिए कंपनी की तरफ से हाल में उठाए गए कदमों और मैनेजमेंट की तरफ से कंपनी में फंडिंग बढ़ाए जाने के बाद डीजीसीए ने राहत दी है। डीजीसीए ने अगस्त अंत में स्पाइस जेट को अतिरिक्त निगरानी की श्रेणी में डाला था। सर, इस श्रेणी से बाहर निकलने के क्या कुछ मायने हैं कंपनी के लिए और ख़ासतौर से ग्राहकों के लिए भी क्या कुछ इसमें पॉजिटिव होगा?
देखिए, कंपनी के लिए तो अच्छी बात इसलिए है क्योंकि पिछले छः महीने से आप देखेंगे तो लगातार स्पाइस जेट की समस्या, पैसे की प्रॉब्लम, कैश क्रंच, फरलो दे देना अपने एम्प्लॉयज़ को कि ठीक है आप तीन महीने तक नहीं आएंगे। उसके अलावा जो इनके लेसर्स थे जिनके जिनका लीज पे इन्होंने एयरक्राफ्ट रखा था उसका पेमेंट नहीं हो रहा था, तो इस तरह के डिफ़ॉल्ट चल रहे थे। कंपनी के कंपनी की रेपुटेशन रेपुटेशन ख़राब हो रही थी।
नेगेटिव खबरें ज़्यादा थी
स्टॉक मार्केट में उसके शेयर का प्रदर्शन आप देखेंगे तो वो है, लेजर्स जो थे वो विमान हटा के ले गए तीन, अब सेवेंटी एट से उनकी तादाद रह गई ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर के आसपास। तो लगातार नेगेटिव खबरों के बीच बड़े दिन बाद एक पॉजिटिव खबर आया, वो इसलिए है क्योंकि अभी उन्होंने तीन थ्री थाउजेंड करोड़ मार्केट से उठाया है। अब उसमें से सर्विलांस का जो एनहांस सर्विलांस था उसका मतलब था कि स्पॉट स्पॉट पे जितने भी पॉसिबल स्पॉट्स हैं उस पर डीजीसीए उस पर लगातार नज़र रखेगी, उसका स्पॉट चेक होगा, रैंडम विजिट होगा, और फिर उसके बाद देखेगा कि कहीं कैश क्रंच के अभाव में, सर्विलेंस का मतलब क्या होता है कि कहीं कैश क्रंच के अभाव में इनकी ऑपरेशन में तो कोई दिक्कत नहीं है, और ऑपरेशन में दिक्कत पाई गई। जैसे एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ आपको, डेढ़ दो महीने पहले दुबई एयरपोर्ट से इनको इनका विमान को खाली आना पड़ा, इसलिए आना पड़ा क्योंकि उन्होंने उसका पैसा नहीं चुकाया था।
जी।
तो इस तरह की परेशानियों से ही बचेंगे तो रेपुटेशन अच्छा होगा, आप अनस्टॉप रहेंगे। साथ ही साथ जो कंज्यूमर्स हैं उसको डरने की ज़रूरत नहीं होगी कि पता नहीं ये हवाई जहाज़ चलेगा कि नहीं चलेगा टाइम से। तो कंज्यूमर डिलेज और जो कंज्यूमर का एक्सपेक्टेशन है कि एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर टाइम से पहुंच जाएं, कोई फ़्लाइट कैंसिल नहीं हो, डिले ना हो, तो उससे कंज्यूमर के लिए राहत की बात है कि मतलब थोड़ा सा भरोसा स्पाइस जेट में सिस्टम का सिस्टम का मतलब अगर डीजीसीए का बढ़ा है तो कंज्यूमर का भी बढ़ेगा, मैं इसकी उम्मीद कर सकता हूँ। लेकिन फाइनली इनके परफॉर्मेंस पे डिपेंड करता है कि दोबारा से एयरक्राफ्ट आ जाते हैं तो कॉन्फिडेंस पैदा होगा, दोबारा से इनका ऑन टाइम परफॉर्मेंस बेहतर हो जाता है तो फ़ायदा होगा। तो मेरे ख्याल से उस दिशा में एक कदम में इनके कंपनी को फ़ायदा है।
इस कंपनी को फ़ायदा है। लेकिन बुधवार को निवेशकों को इसमें कोई फ़ायदा नहीं दिखाई दिया, क्योंकि शेयर में करीब साढ़े तीन पौने चार परसेंट की गिरावट देखने को मिली। हालांकि दो दो पॉजिटिव खबरें थी, एक खबर पे हमने चर्चा की, दूसरा कच्चे तेल की गिरावट भी स्पाइस जेट के शेयर को गिरावट से बचा नहीं पाई। इस बीच टेलीकॉम कंपनी Vodafone Idea के प्रमोटर Kumar Mangalam Birla ने कंपनी के निवेशकों को बड़ा संदेश दिया है। मंगलवार को इंडियन मोबाइल कांग्रेस के कार्यक्रम के दौरान उन्होंने कंपनी की सफलता को लेकर के किसी भी तरह के संदेह को दरकिनार करते हुए कहा कि खराब हालत से कंपनी किसी भी समय वापसी कर सकती है। उन्होंने बताया कि Vodafone Idea को पटरी पर लाने को लेकर के जो भी योजनाएं हैं उन्हें अगले छः महीने में सार्वजनिक किया जाए सार्वजनिक किया जाएगा। हालांकि सर जो कुछ भी योजनाएं बड़ा लंबा समय ले रहे हैं कि छः महीने बाद वो सार्वजनिक करेंगे, लेकिन इस सब के बीच में बहुत सारी नकारात्मक, पॉजिटिव हर तरह की खबरें रही। पॉजिटिव कम रही हैं, निगेटिव खबरें वोडा को लेकर ज़्यादा रही हैं। बीच में जो है हमने काफ़ी कुछ एक अंतर्राष्ट्रीय एजेंसियों ने काफ़ी नीचे के लेवल भी टारगेट के दे दिए थे, लेकिन ओवरऑल क्या उम्मीद करें कि सर्वाइव कर जाएगी वोडा आइडिया?
सर्वाइव मेरे ख्याल से Kumar Mangalam Birla इस पर अगर थोड़ा और डिटेल में बताते तो ज़्यादा अच्छा रहता है।
हम्म
लेकिन देखिए वो ज़्यादा बोलने वाले इंडस्ट्रियलिस्ट के तौर पे नहीं जा, जाने जाते। आ, कम बोलना, तरीके से बात करना, सही समय पे बोलना, आ, वो जिस धंधे में हैं वहाँ पे कहीं आ, कोई ऐसा नहीं है जहाँ पे कोई अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस हो रहा हो। जनरली आप देखेंगे बड़े कन्वेंशनल लो प्रोफाइल रख के बिजनेस करने वालों में उनकी गिनती की जाती है।
बिल्कुल।
अब जब वो ये कह रहे हैं कि साहब ऐसा है कि अब जो इसका अब मतलब इसका जो रिवाइवल है वो बिल्कुल अराउंड the corner है, तो हम इस बात पे यकीन करेंगे ऐसा तो नहीं कर सकते, बट थोड़ा भरोसा पैदा कर सकता है, स्पेशली जो कंज्यूमर्स हैं जिन्होंने उसका कनेक्शन ले रखा है, जो उसके भरोसे चलते हैं, और ख़ासकर वो जो जिन लोगों ने स्टॉक मार्केट में उनके स्टॉक्स में पैसा लगाया हुआ है। लेकिन स्टॉक्स में जो पैसा लगाया हुआ है वहाँ पे स्थितियाँ बाद में सुधरेगी, पहले आप बाकी चीज़ें ठीक कर लीजिए। अभी इन्होंने कहा कि साहब हम फिफ्टी फाइव थाउजेंड करोड़ का इन्वेस्टमेंट करेंगे, उसमें से जो आ, कुछ पैसे जाएंगे वो जैसे एरिक्सन और बाकी जो दूसरी कंपनियां हैं उसको <clears throat> कि ताकि फाइव जी को और मजबूत किया जा सके, फोर जी को और मजबूत किया जा सके। हम ये मान मान के चलते हैं कि इनको गवर्नमेंट की जो देनदारी है वो बहुत ज़्यादा है। वो आप देखेंगे तो सेवेंटी थाउजेंड करोड़ तो केवल ए जी आर के हैं, टोटल मेरे ख्याल से दो हज़ार दो लाख करोड़ के आसपास की देनदारी इनकी बनती है।
जी।
अब उस डायरेक्शन में कितनी जल्दी तरक्की होती है तो एक अच्छा संदेश और जाएगा, खासकर जो इस इन्वेस्टर्स हैं। मैं देखूंगा, मैं इंतज़ार करूंगा कि वो नौबत कब आती है। ऐसे कोई संकेत अगले तीन महीने या छः महीने में आएंगे क्या? केवल इनके बोल देने से बात तो ठीक है, समझ गए, मैंने आपको बताया कि बोलने का क्या प्रभाव पड़ता है और इनकी रेपुटेशन क्या है, वो सब ठीक है अपनी जगह, लेकिन फाइनेंशियली भी इसको थोड़ा बेहतर परफॉर्म करना पड़ेगा, बिल्कुल एकदम नियर टर्म में।
हम्म। नियर टर्म। अब नतीजे जब आएंगे तो हम देखते हैं किस तरह के परफॉर्मेंस देखने को मिल रही है। लेकिन हाँ, Kumar Mangalam Birla के बयान के बाद शेयर ने थोड़ी सी राहत दिखाई थी। आज तो है एक समय तब हम देख रहे हैं साढ़े तीन चार परसेंट की तेज़ी देखने को मिली। हालांकि बाजार बंद होते होते सवा परसेंट ऊपर नौ रुपये चौबीस पैसे पर Vodafone Idea Vodafone Idea का शेयर बंद हुआ। संयुक्त अरब अमीरात यानी कि यूएई से मुक्त व्यापार समझौते के बाद वहां से गोल्ड और सिल्वर के इंपोर्ट में हुई बढ़ोतरी पर जांच की बात हो रही है और अब यूएई से खजूर इंपोर्ट भी रडार पर आ चुका है। आशंका यह है कि यूएई के रास्ते Pakistan का खजूर भारत में इंपोर्ट हो रहा है। यह आशंका अगर सच होती है तो ये मुक्त व्यापार समझौते के नियमों का उल्लंघन होगा। भारत ने Pakistan से खजूर इंपोर्ट पर 200 फीसद टैक्स लगा रखा है, लेकिन मुक्त व्यापार समझौते की वजह से यूएई से खजूर इंपोर्ट पर टैक्स नहीं लगता है। ऐसे में यह आशंका है कि Pakistan का खजूर यूएई पहुंच रहा है और वहां से भारत में उसका इंपोर्ट हो रहा है। सर, ये कैसे हो रहा है कि मतलब जो है Pakistan का खजूर यूएई पहुंच रहा है और यूएई से भारत पहुंच रहा है? मतलब अद्भुत है। हाँ, Pakistan के हालात हालांकि जैसे इस समय चल रहे हैं वो किसी भी तरीके से कुछ भी मतलब करके जो है कोशिश ही उनकी रहेगी कुछ तो एक्सपोर्ट कर सकें, लेकिन आप कैसे देख रहे हैं इसको?
ये विपुल, अगर देखिए ये इसका ओरिजिन क्या है, जो खबर अभी आ रहे हैं आप सीरीज़ में, गोल्ड, सिल्वर, प्लेटिनम एलॉय और उसके बाद ड्राई डेट्स जिसकी हम लोग बात कर रहे हैं, सूखा खजूर। आपने पिछले हफ्ते, पिछले के पिछले हफ्ते खबर आप लोगों ने ये दिया कि वहाँ से गोल्ड में इंपोर्ट में बहुत अपसर्ज है, लिहाजा भारत सरकार और यूके यूए की सरकार दोनों मिलकर उसका उसकी जांच करने वाले हैं। अब वो उस जांच के लिए जैसे यहाँ से कॉमर्स मिनिस्ट्री से एडिशनल लेवल सेक्रेटरी गए, ज्वाइंट सेक्रेटरी गए और अधिकारी गए, तो अपन लोग जो ट्रेड करते हैं वो करते हैं कॉम्प्रिहेंसिव ट्रीटी के तहत, सेपा के तहत। अब उसमें इन्होंने पाया कि साहब डेट का भी अपसर्ज है उसमें, तो इस डेट में पाकिस्तानी डेट भी आ रहा है। संभव है क्योंकि हम लोग जो इंपोर्ट करते हैं जो खजूर, वो उस पर वो कोई ड्यूटी नहीं है, वो ज़ीरो टैक्स है।
हाँ,
और Pakistan पे हम लोगों ने 2019 के बाद 2019 के बाद हमने Pakistan पे 200 परसेंट ड्यूटी लगा रखी है।
ड्यूटी लगा रखा
Pakistan अब इसमें पहचान में क्या है, अब Pakistan है इसलिए बड़ी खबर है हमारे लिए। तो जो क्या हुआ कि जो बातें चल रही हैं उसमें बाकी खबरें गौण होगी और Pakistan की खबर जो है वो वो आ गई सेंट्रल स्टेज में।
का खजूर आगे आ गई,
पर यह है कि उन्होंने भरोसा दिलाया है कि हम इसकी जांच कर रहे हैं, हम ये देखेंगे कि क्या ऐसा हो रहा है क्या, और उसके हिसाब से हम एक्शन लेंगे। उसमें एक और बात यह है कि Pakistan, देखिए क्या होता है, एफ टी एस हमारे बहुत सारे देशों से हैं, जैसे मान लीजिए वियतनाम के स्टील सारा हमारे यहाँ डंप हो रहा है, स्टील चाइना से जो स्टील चलता है वो वियतनाम के रास्ते हमारे यहाँ आता है। एफ टी एज में कुछ कुछ ऐसे हैं लोचे जहाँ पे कई बार इस तरह के लूप होल्स मिल जाते हैं। तो अब वो एफ टी एज है वियतनाम से हमारा, तो चीन से जो आप अभी स्टील के केस में देखेंगे तो चीन से जो डंपिंग हो रही है उसमें वाया वियतनाम के रास्ते हो रही है।
लेकिन फिर भी चीन का माल
इसी प्रकार से यहाँ एफ डी एस हमारा उनके साथ है, लेकिन वो Pakistan का डेट यहाँ आ सकता है। तो उसी बात की, लेकिन इतना ज़्यादा खबरों पे ध्यान है, खासकर Pakistan से आ रहा है, तो मुझे लगता है कि इस पर इफेक्टिव मेजर्स लिए जा सकते हैं।
इफेक्टिव मेजर लिया जाता है। सर हालांकि मेरा अगला जो सवाल है वो <clears throat> इससे रिलेटेड तो नहीं है बिजनेस से, लेकिन चूंकि Pakistan का जिक्र छिड़ा है तो एससीओ की बैठक चल रही है और विदेश मंत्री वहाँ पर हैं, क्या उम्मीद करें, क्या कुछ रिश्तों में नरमी हो सकती है या कुछ आपको लगता है ठीक है एक एससीओ की बैठक है वो इसी वजह से सिर्फ वहीं तक बात होगी, क्या द्विपक्षीय बात के कोई रास्ते खुल सकते हैं क्या भारत Pakistan के, या फिर मुश्किल है?
ये विपुल, हम लोग जिस स्पेस में बात कर रहे हैं, जिस एजेंडे पे बात कर रहे हैं, वो ये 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 हमारा ये विषय जो है हमारे एजेंडे से थोड़ा बाहर है। लेकिन लेकिन आप पूरी दुनिया में जब घूमेंगे और जब बात करेंगे तो देखिए इस देश की जनता को Pakistan की जनता से कोई प्रॉब्लम ऐसी नहीं दिखती है, न Pakistan की जनता को यहाँ की जनता से कोई दिक्कत है।
बाहर बिल्कुल, हाँ। नहीं है,
ये बेसिकली जितनी मेरी समझ बनती है ये दो सरकारों के बीच है, क्योंकि हमारा वो पड़ोसी देश है और लगातार जो है वो भारत के खिलाफ समस्याएं क्रिएट करना, षड्यंत्र करते रहना, इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे भारत को नीचा दिखाना।
समस्याएं क्रिएट करता रहा,
देखिए कोई तुलना नहीं है दोनों देशों में, हमारी Pakistan से कोई तुलना नहीं है। मैं एक नागरिक के तौर पे भी ये बात बोल रहा हूँ और एक पत्रकार के तौर पे भी। हम Pakistan पे जो बात करते हैं उसमें हम वक्त बर्बाद करते हैं। Pakistan का वो स्टेटस नहीं है जिसमें हम ये बात कर सकें कि साहब हम उसको बार बार मेंशन करें उस कंट्री को, हमें ज़रूरत नहीं, हमें केवल अपना वक्त बर्बाद करते हैं।
ठीक,
लेकिन क्योंकि इतने सालों में पहली बार ऐसे स्टेप्स आए हैं जहाँ पे विदेश मंत्री वहाँ पे गए हैं, वहाँ भी नई सरकार आई है, पता ही है आपको, तो हम सिर्फ ये उम्मीद कर सकते हैं कि दोनों देशों में नरमी आनी चाहिए, कम से कम बातचीत का रास्ता तो खुला। जब आप किसी दुश्मन से भी हाय हेलो करते हैं तो संभावना बढ़ जाती है कि क्या पता आगे चल के थोड़ा और नरमी बरकरार और बातचीत का रास्ता खुले।
आगे भी बातचीत हो, ठीक। लेकिन इस सब के बीच में सरकार के आधिकारिक गोल्ड रिजर्व के मामले में भारत ने अब Japan भारत अब Japan से आगे हो गया है। वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल के आंकड़े ये बताते हैं कि भारतीय रिजर्व बैंक के पास गोल्ड का आधिकारिक रिजर्व आठ उनचास टन हो गया है, जो कि Pakistan की, जो कि माफ़ कीजिएगा दुनिया की किसी भी सरकार के पास आठवां सबसे बड़ा रिजर्व है। पहले Japan का आठवां नंबर हुआ करता था, लेकिन अब Japan को पछाड़ करके भारत उससे आगे हो गया है। Japan के पास 846 टन सोने का रिजर्व है। इस साल भारतीय रिजर्व बैंक ने भारी मात्रा में गोल्ड की खरीद की है। जनवरी से अगस्त तक रिजर्व बैंक 45 टन से ज़्यादा सोना खरीद चुका है और इसी खरीद की वजह से भारत का गोल्ड रिजर्व बढ़ा है। सर, ये जो लगातार गोल्ड रिजर्व बढ़ाया जा रहा है, क्या ये दुनिया भर में फैली अनिश्चितता का माहौल, युद्ध का माहौल, इसकी वजह से rbi लगातार सोने की खरीद कर रहा है? आप क्या कुछ कारण मान रहे हैं?
देखिए, इसमें आप देखेंगे विपुल तो उत्तरोत्तर बढ़ोतरी हुई है। जो कारण आपने बताया ये भी उस उसमें शामिल किया जा सकता है। पर गोल्ड रिजर्व बढ़ाने का मतलब होता है कि आप इकोनॉमी में स्टेबिलिटी दे रहे हैं। ये बताता है कि आपका रोबस्ट ग्रोथ चल रहा है। ये बताता है कि आप आने वाले टाइम में किसी भी खतरे के लिए तैयार हैं, आप ज़्यादा एल्बो रूम क्रिएट कर रहे हैं। देखिए, क्या है, गोल्ड रिजर्व ना हमारे फॉरेक्स का एक कंपोनेंट है। जैसे फॉरेक्स में हमारे पास फॉरेन करेंसी एसेट्स हैं, गोल्ड है जिसे हम लोग स्पेशल ड्राइंग राइट्स वगैरह जो आईएमएफ से लेते हैं वो सब शामिल होता है। उसमें गोल्ड रिजर्व अगर आपके पास धीरे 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 तैयार हो रहा है तो आपके पास शॉक सहने की क्षमता है।
क्षमता
कल को ईश्वर ने करे पर कल को कोई अनटुवर्ड सिचुएशन पैदा हो जाए जिससे आपकी इकोनॉमी डाउन हो, पेमेंट की कोई दिक्कत हो, पर हम अभी उस लेवल पे कहीं हैं नहीं, दूर दूर तक नहीं। इस बीच में ये खबर, ये भी खबर आना कि हमारे गोल्ड रिजर्व में हम दुनिया के बड़ी इंपॉर्टेंट देशों में शामिल हो गए, हमसे आगे आठ देश हैं, हम बहुत नीचे से बहुत ऊपर आए हैं। तो मेरे ख्याल से ये कॉन्फिडेंस बिल्डिंग में दुनिया के देशों के मतलब जो दुनिया भर से इन्वेस्टर आते हैं उनका भारत में भरोसा और भारत का एक इकोनॉमिक पावर के तौर पे रिकॉग्निशन हासिल करेगा, ये सब उसके कंपोनेंट्स तैयार हो रहे हैं। तो मैं ये मानता हूँ कि अच्छी बात है ये।
अच्छी बात है। और बिल्कुल जैसा आपने कहा, क्राइसिस में बहुत मदद करता है गोल्ड रिजर्व अगर आपके पास मजबूती के साथ पड़ा हुआ है तो।
हम्म
रशिया का एग्जांपल आप देख लीजिए, युद्ध में फंसा, तमाम बैन लगे, लेकिन उनके पास जो गोल्ड रिजर्व था उसने उसको, उसकी अर्थव्यवस्था को कम से कम बनाए रखा, जिस बुरी स्थिति में भी वो कम से कम सर्वाइव कर सके।
जी। जी जी।
ठीक है, और इस बीच जरा एक बार फुल ग्राफिक्स दिखा दीजिए हमारे दर्शक अगर वो नोट करना चाहें, जो तमाम नंबर्स आप दिखा रहे थे कि दुनिया भर में कैसे, आप देख सकते हैं नंबर वन पे अमेरिका है, जिसमें कि जिसके पास आठ हज़ार एक सौ तैंतीस टन का गोल्ड रिजर्व है। जर्मनी दूसरे नंबर पर तैंतीस सौ इक्यावन टन, इटली के पास चौबीस सौ इक्यावन बावन टन के आसपास है, फ्रांस करीब करीब चौबीस सौ सैंतीस टन का रिजर्व उसके पास है, रशिया के पास तेईस सौ छत्तीस टन के आसपास का रिजर्व है, चाइना चाइना की बात करें तो बाईस सौ चौंसठ टन, स्विट्जरलैंड के पास एक हज़ार चालीस टन के आसपास का रिजर्व, और उसके बाद नंबर आता है भारत का आठ सौ उनचास टन के साथ। भारत अब जो है एक पायदान आगे बढ़ा है, Japan को पीछे छोड़ा है। Japan के पास अब आठ सौ छियालीस टन है, और वहीं नीदरलैंड की बात करें तो करीब छः सौ बारह दशमलव पाँच टन सोना उनके पास है।
चलिए इस बीच जरा ये देख लीजिए, रिजर्व बैंक ने इस साल कितना टन सोना खरीदा है। जनवरी में करीब करीब आठ टन, फरवरी में साढ़े पाँच टन, मार्च के अंदर पाँच टन के आसपास, अप्रैल में साढ़े पाँच टन के आसपास, मई के अंदर करीब पौने चार टन के आसपास, जून के अंदर सवा नौ टन के आसपास सोने की खरीद की गई है। जुलाई के अंदर करीब करीब साढ़े पाँच टन सोना खरीदा गया है। अगस्त के अंदर करीब तीन टन, यानी कुल मिला जुला करके पैंतालीस दशमलव पाँच टन सोना जो है वो इस साल जो है रिजर्व बैंक ने खरीदा है। और इस बीच अब जो है कुल रिजर्व जो है वो आठ सौ उनचास टन rbi के पास इस समय मौजूद है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इस बीच देश में औसत महंगाई दर को रिजर्व बैंक के लक्ष्य के भीतर आने में अभी समय लग सकता है। rbi के डिप्टी गवर्नर माइकल पात्रा के मुताबिक औसत रिटेल महंगाई दर चार फीसद लक्ष्य के नीचे अगले वित्त वर्ष में ही पहुंच पाएगी। उन्होंने मौजूदा वित्त वर्ष 2024-25 के दौरान औसत रिटेल महंगाई दर साढ़े चार फीसद रहने का अनुमान लगाया है। डिप्टी गवर्नर के इस बयान के बाद यह आशंका और मजबूत हो गई है कि rbi की तरफ से रेपो रेट में अगले साल ही कटौती होगी। सर, इस पर हम लोग लगातार बातचीत कर रहे हैं और ये भी हमने कहा कि अगले साल की ही उम्मीद की जा सकती है। आ, ये नंबर्स क्या कुछ कह रहे हैं, जो डिप्टी गवर्नर का बयान है उसके मायने क्या है?
इस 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 स्टेटमेंट में दो बातें हैं विपुल। एक तो ये कि महंगाई दर आगे जाके अभी बहुत कम होने की गुंजाइश नहीं बनती है, ये आप निष्कर्ष निकाल सकते हैं। दूसरा ये निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि अभी इंटरेस्ट रेट में आप कोई आ, किसी कटौती की उम्मीद आप नहीं कर सकते हैं।
ठीक है, चलिए आगे।
अब हाँ, सो मैं ये कह रहा था कि ये ये इस बात की देखिए क्या है कि यूक्रेन वॉर को आप देखिए पिछले तीन साल में देखिएगा तो करीब ढाई परसेंट मतलब ढाई ढाई सौ बेसिस पॉइंट बढ़ा रेट।
जी, आप कुछ कहना चाहते हैं?
वो इसलिए बढ़ा क्यों फिर उसके बाद वो करके उन्होंने फ्रंट लोड किया। इन्होंने अभी बता दिया है कि हम ना तो महंगाई दर के घटने की उम्मीद अभी कर रहे हैं और ना आप किसी रेट कट की उम्मीद कर सकते हैं। आप ये देख सकते हैं कि अभी ये यही रहेगा और आगे चल के हम अगर टारगेट करेंगे तब जाके साढ़े चार परसेंट पे महंगाई आएगी।
हम्म। चलिए, इस बीच कोरोना के बाद दुनिया भर में कई देशों पर बढ़े कर्ज की वजह से दुनिया भर की सरकारों का वित्तीय घाटा लगातार बढ़ रहा है। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का अनुमान है कि इस साल दुनिया भर में सरकारों का वित्तीय घाटा रिकॉर्ड 100 ट्रिलियन डॉलर तक पहुंच जाएगा, जो कि वैश्विक जीडीपी की तुलना में तिरानवे फीसद होगा। आईएमएफ ने अपनी रिपोर्ट में यह भी कहा कि वर्ष 2030 तक सरकारों का वित्तीय घाटा जीडीपी की तुलना में 100 फीसद हो जाएगा। कोरोना काल के पहले ही वैश्विक जीडीपी की तुलना में वैश्विक वित्तीय घाटा नब्बे फीसद हुआ करता था। आ, सर, क्या कुछ मायने हैं इसके?
देखिए धीरे धीरे तो आप देखेंगे कि जीडीपी और इसका आप रेशियो देखेंगे सब जगह बढ़ा है। हम लोग फिर भी अभी थोड़ी उस जगह पे हैं जहाँ पे ज़्यादा चिंता भी करने की ज़रूरत नहीं है, कम से कम सरकार का यही मानना है। हमारे पास आप देखेंगे तो इसका रेशियो मिलेगा आपको 74 परसेंट। आप जो एशिया पैसिफिक के देशों में देखेंगे तो 86 परसेंट मिलेगा, Japan में 260 परसेंट है, आप अगर फ्रांस को ले लें 111 परसेंट है, आप अगर यूके को ले लें 102 परसेंट है, आप अगर आप यूएस को देखेगा तो 122 परसेंट के आसपास है। तो हम अभी उस चिंता की बात तो है। क्या रिपोर्ट में कहा गया? रिपोर्ट में कहा गया कि वो समय आ गया है जब फिस्कल मेजर्स लिए जाने की ज़रूरत है ताकि ये रेशियो कम किया जा सके जीडीपी की तुलना में।
जी।
इसमें क्या है, आपका जो जो डेट है, जो कर्जे हैं पब्लिक में, वो कर्जा और जीडीपी का आपका जो साइज़ है उसके हिसाब से। तो हम ये कह रहे हैं कि हम अभी भी पूरी दुनिया के मुकाबले थोड़े बेहतर हैं, जिसमें आप हर तरह के ग्रोथ और बाकी और चीज़ें बना के रखते हैं उसके हिसाब से। तो हमारे लिए अभी उतनी चिंता का विषय नहीं है जितना कि बाकी और देशों के लिए है। और जैसा आप कि आप कह रहे हैं कि 2026 तक बढ़ के ये एक अमुक लाइन तक पहुंच जाएगा, संख्या ये हो जाएगी, मात्रा ये हो जाएगी, तो उसकी तुलना में हम लोग अभी बहुत नीचे हैं।
बेहतर स्थिति में। चलिए पवन जी, आज की चर्चा में आप जुड़े और तमाम खबरों का बहुत विस्तारपूर्वक विश्लेषण किया आपने। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद आपका आज की चर्चा में जुड़ने के लिए। चलिए, तो फिलहाल अब Money Central को यहीं पर समाप्त करने का वक्त हो गया है। आप लगातार Money9 के साथ बने रहिए और अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लीजिए ताकि आपको समय समय पर अलर्ट मिलता रहे कि नए नए कौन से कार्यक्रम समय समय पर अपलोड हो रहे हैं। हमको इजाज़त दीजिए और Money9 के साथ बने रहिए। फिलहाल के लिए नमस्कार।
पैसे ही का तमाम ये तंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है, पैसा ही माल है।